जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली बहुत ही खास वीडियो उन लोगों के लिए जो सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हैं या डिफेंस जॉब की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए। तो अगर आप भी तैयारी कर रहे हो तो एक बार वीडियो को एंड तक देखना, शायद इसके बाद में आपका तैयारी करने का जज्बा कुछ और हो जाए। दोस्तों इसमें कुछ ऐसी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि वो आपकी जीवन में, नैतिक जीवन में बिल्कुल जुड़ी हुई बातें हैं, कुछ भी अलग नहीं है, ठीक है। क्योंकि जो जीवन आप जी रहे हो उस जीवन से मैं निकल के यहाँ तक आया हूँ, कुछ ज़्यादा फ़र्क वाली बात है नहीं, ठीक है। तो मुझे पता है कि आप भी किस कंडीशन में हो, कौन से बच्चे होते हैं जो गवर्नमेंट जॉब पा लेते हैं, कौन से होते हैं जो नहीं पाते हैं, उसका रीज़न क्या है। मैं आपको एक रीज़न दूंगा सॉलिड। अगर वो रीज़न हंड्रेड एंड वन परसेंट वही रीज़न है कि जिस बच्चे की मैं बोल रहा हूँ जिसका माइंड सेट जैसा होता है वो गवर्नमेंट जॉब पाता ही पाता है, और जिसका माइंड सेट अलग होता है उसको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलती, चाहे कितनी भी तैयारी कर लो। उसका रीज़न क्या है, आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ मैं दोस्तों। हमेशा पहले अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, वैसे तो कोई भी काम करो ज़िंदगी में, उस काम के लिए आपको एक निश्चित टारगेट होना चाहिए कि हाँ मैं ये काम कर रहा हूँ और इससे मेरे को ये फ़ायदा होगा या ये टारगेट मुझे अचीव करना है, ठीक है। अब आपको अगर टारगेट आपने एक की बजाय पाँच छः टारगेट बना लिए तो क्या आप एक टारगेट पे हिट कर पाओगे? कभी नहीं कर पाओगे। तो वही रीज़न होता है। होता क्या है कि ज़्यादातर लोग फिफ्टी परसेंट लोग हमेशा अपने दिमाग में एक साइड बिजनेस ओपन करके रखते हैं और कहे कि, कि अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं लगेगा ना तो मैं ये काम कर लूँगा। तो बेटा जो ऐसा सोचता है ना कि गवर्नमेंट जॉब नहीं लगेगा तो मैं ये बिज़नेस कर लूँगा या गवर्नमेंट जॉब नहीं लगेगा तो मैं ये काम कर लूँगा, तो हमेशा ध्यान रखो वो बंदा गवर्नमेंट जॉब नहीं लगेगा। जो एक ही ऑप्शन लेके चलता है ना कि गवर्नमेंट जॉब नहीं लगूंगा तो मैं करूँगा क्या, तो अगर आप तैयारी करते हो गवर्नमेंट जॉब की तो आपके दिमाग में केवल एक ही माइंडसेट होना चाहिए कि अगर मैं गवर्नमेंट जॉब नहीं लगा भी तो फिर मैं करूँगा क्या जीवन में, मेरे पास में और कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं। और जिनके पास में एक ही ऑप्शन होता है ना तो जीत उनकी हमेशा होती होती दोस्तों। तो सबसे पहले आपको यही करना है कि आपके दिमाग में एक फिक्स टारगेट, अब ये नहीं कि टारगेट ऐसा नहीं कि आरपीएफ भी टारगेट है, sscgd भी टारगेट, ये सब एक ही टारगेट है, अलग टारगेट नहीं। आपका जो मेन फोकस है वो एक ही टारगेट है, जिसको डिफेंस में जाना है उसको ये कि मुझे डिफेंस में जाना है, आप चाहे वो कोई सी भी डिफेंस हो, चाहे crpf हो, चाहे आर्मी हो, एयरफोर्स हो, नेवी हो, चाहे कोई सी भी डिफेंस हो, उसको दिमाग में बस ये रहता है कि मुझे डिफेंस में जाना है, तो वो बंदा हमेशा हिट करता है, हमेशा वो लगता है, ठीक है। जो बंदा ये सोच लेता है ना कि गरीब स्थिति है, वो ये सोचता है यार गरीब स्थिति है, मेरे को मजदूरी भी करनी है, ये भी करना है, आप भले ही कर लो लेकिन सोचो मत दिमाग में।
अगर आप किसी चीज़ के एक बात याद रखना ज़िंदगी में, अगर आप हार मानना स्वीकार कर दोगे ना तो आपको ज़िंदगी जी जी नहीं पाओगे आप। हर कदम कदम पे फिर आप अपनी हार स्वीकार कर लोगे। थोड़ी सी मुश्किल आई चलो पीछे हट जाओ, थोड़ी सी मुश्किल आई थोड़ा चलो पीछे हट जाओ। दोस्तों अगर आप गरीब स्थिति में, में भी अगर मान लो हो तो आपको वहाँ से उठने के लिए इतना प्रयास करना पड़ेगा जितने जो दूसरा आपके साथ वाला बंदा कर रहा है ना, उससे आपको डबल प्रयास करना पड़ेगा, तब आप वहाँ से निकल पाओगे। यानी यह है कि जो बंदा कंफर्ट में रह के पढ़ाई कर रहा है, आपको मजदूरी भी करनी है, परिवार भी चलाना, साथ में पढ़ाई भी करनी है, तो ये नहीं जो पढ़ाई तो आपको उसके बराबर करनी है, बाकी टाइम में आपका ये काम करना है। तो दिमाग में है ना कभी भी अपनी कमजोरियों को घर मत बनने, घर मत करने दो, ठीक है। आपको अगर तैयारी करनी है तो आपका बस फिक्स टारगेट होना चाहिए कि अगर मैं गवर्नमेंट जॉब नहीं लगा तो मैं करूँगा क्या। दूसरी एक बात और कि आपकी जो गरीबी स्थिति है या कैसी भी आपकी स्थिति है, उससे बाहर निकलने का सबसे बड़ा तरीका एक गवर्नमेंट जॉब ही है। आप बिजनेस करने चाहोगे पैसे चाहिए, बिना पैसे के कुछ नहीं। अगर किसी पे विश्वास करोगे, आज कोई विश्वास के काबिल है नहीं, आपका पैसा खा जाएगा, ठीक है। बिजनेस कर नहीं पाओगे, छोटा बिजनेस हो गया, आज क्या हाल है, आप छोटे इन्वेस्ट में आपका कोई काम बनेगा नहीं। अब केवल अगर कोई बंदे में नेचुरल अगर कोई टैलेंट है, कुछ जानता है, वो बात अलग है, बाकी आप कुछ नहीं कर पाओगे दस हज़ार की मजदूरी के अलावा, और दस हज़ार रुपये में आज घर खर्चा भी नहीं चलता है। तो अपनी स्थिति को ना देखें, उस स्थिति से निकलने वाला रास्ता देखें, ठीक है। तो आराम की बजाय आप सीधा फोकस करें अपनी स्थिति से निकलने वाले रास्ते पे, और वो है पढ़ाई। तो पढ़ाई करने के लिए थोड़ा सा आपको परिश्रम ज़्यादा करना पड़ेगा दोस्तों। जो कंफर्ट में फिर है, आप कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे, आपकी परिवार स्थिति ऐसी नहीं है, वो एक हमेशा जीवन में इस बात का विशेष ध्यान रखें कि दिमाग में एक ही टारगेट रहे कि अगर मैं गवर्नमेंट जॉब नहीं लगूंगा तो मैं करूँगा क्या, क्या मैं इतना पढ़ के मजदूरी करूँगा? मजदूरी करने में हर्ज नहीं है, लेकिन आप पंद्रह बीस साल किसी एक सेक्टर को दियो, पढ़ाई की हो बीस साल, उसके बाद में अब आप मजदूरी कर रहे हो तो आपसे फिर गिरा हुआ इंसान कौन होगा, आपसे फिर नीचे का लेवल क्या होगा? अरे भाई पंद्रह साल बीस साल आप पढ़े हो, ये कितना पैसा खर्च किया, कितना आपका समय खर्च किया। अगर मजदूरी करनी होती तो फिर पढ़ाई किस लिए की, पाँचवीं क्लास पढ़ के मजदूरी में लग जाते, कम से कम पैसे तो कमाते अब तक, अब तक ठेकेदार बन जाते तुम। तो उसकी बजाय अगर इतने साल आपने ख़राब किए अपने, ख़राब नहीं इस्तेमाल किए हैं, तो अब उनका सही इस्तेमाल करना। अगर आप छोड़ देते हो इस मुकाम पे आके तो ख़राब हो जाते हैं इतने साल। इसलिए दिमाग में ये चीज़ रखो कि मुझे लगना है तो लगना ही है, दूसरा ऑप्शन दिमाग में ना आने दो कि ये नहीं हुआ तो मैं ये कर लूँगा, कुछ नहीं कर लूँगा। अगर आपको इससे बेटर ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको ये मान के चलिए, तो बेटर ऑप्शन आपके लिए यही है, और तैयारी शुरू कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। मान के कि मेरे पास में इससे बेटर ऑप्शन कोई नहीं है और मेरे को इसकी तैयारी ही करनी है गवर्नमेंट जॉब की, तो गारंटी मेरी एक साल के अंदर अंदर आप हिट कर दोगे कोई भी गवर्नमेंट जॉब। जय हिंद।